सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कीजिए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप गाड़ी की heater core है उसको किस तरीके से क्लीन कर सकते हो। आप इस तरीके से किसी भी गाड़ी की heater core जो है क्लीन कर सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको पता होना चाहिए heater core की जो सप्लाई है वो कहाँ से है। जैसे ये बोलेरो है, इसके अंदर जो heater core की सप्लाई है वो एक तो यहाँ से जा रही है, ये पाइप जो है इसके इनलेट में जा रही है वहाँ पे डैशबोर्ड के अंदर, और ये जो इस तरफ आपको दिख रही है ये दूसरी पाइप है। ये जो है heater की कोर से coolant जो है सप्लाई होने के बाद इस पाइप के थ्रू वापस से इंजन के अंदर आता है। तो अब आपको क्या करना है, आपको इन दोनों पाइप्स को यहाँ से रिमूव करना है। ये जो पॉइंट है यहाँ से अपन इन दोनों इन पाइप को रिमूव कर लेंगे, उसके बाद heater core को जो है अंदर से क्लीन करेंगे। तो इन पाइप्स को रिमूव करने से पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो वाल्व लगा होता है इस लाइन के अंदर वो आपको पता होना चाहिए किस तरफ है। जैसे ये गाड़ी है, इसके अंदर वाल्व जो अंदर की तरफ है, तो आपको क्या करना है, इस गाड़ी का heater ऑन करना है। उसी के बाद जो है heater core क्लीन हो सकती है, क्योंकि वाल्व जो अंदर लगा हुआ है। अगर आपकी गाड़ी में वाल्व बाहर की तरफ लगा है तो आपको जो पाइप निकालनी है वो वाल्व के आगे की तरफ से निकालनी है। जैसे दूसरी गाड़ियाँ होती हैं उनमें वाल्व बाहर लगा रहता है, उनमें हर टाइम जो coolant जो है heater core से सप्लाई होता ही रहता है। उस कंडीशन में आपको जो पाइप है वो वाल्व के आगे की तरफ से निकालनी है। अगर आप पीछे की तरफ से पाइप्स को निकालते हो तो मेक श्योर आपकी गाड़ी का heater ऑन हो। जैसे इसी गाड़ी के अंदर मैं पीछे की तरफ से पाइप को निकालूंगा तो मैं इस गाड़ी का heater जो है ऑन कर दूंगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि इससे हमें भी आगे और ऐसी वीडियो बनाने का मोटिवेशन भी मिलता है। और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है जिसमें मैंने आपको बताया आप किस तरीके से गाड़ी का रेडिएटर क्लीन कर सकते हो या coolant चेंज कर सकते हो, तो ऊपर आई बटन में मैं उसकी लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इनको हटाना है। आप किसी भी प्लायर की हेल्प से जो है इसको हटा सकते हो। यहाँ से ऐसे करके इसको लॉक को बाहर की तरफ खींच लेना है। ऐसे आपको दूसरा लॉक जो है उसको भी निकाल लेना है। तो ये पाइप्स जो है हीट की वजह से इसके ऊपर चिपक जाती है, तो आपको काफ़ी जो है ज़ोर से इसको निकालना पड़ेगा। तो थोड़ा ध्यान से रखें, ज़्यादा ज़ोर भी इस पर नुकसान दे सकता है। इसको थोड़ा बहुत इधर उधर मूव करवाते हुए आपको इसको निकालना है। ऐसे आपको दोनों पाइप्स को यहाँ से रिमूव कर लेना है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो है जंग लग रहा है, क्योंकि इसमें coolant नहीं था, पहले पानी पे चला है, तो ये इसकी वजह से थोड़ा बहुत ख़राब भी हो रखा है। देखो मिट्टी वगैरह आ रखी है। तो अभी अपन इसको अंदर से क्लीन करते हैं।
तो अभी अपनों ने यहाँ से दोनों पाइप्स को रिमूव कर लिया है। तो अब अपन क्या करेंगे, इस गाड़ी का heater ऑन करते हैं। Heater ऑन करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि इनका जो सर्कुलेशन होता है coolant का heater core से, वो वाल्व के थ्रू होता है। तो वाल्व जैसे अपन heater ऑन करते हैं तो वाल्व ओपन हो जाता है, इसलिए आपको heater ऑन करना ज़रूरी है। तो अभी आपको मैं बताता हूँ आपको और कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी इसमें। अब आपको चाहिए दो पाइप्स जो कि मैंने यहाँ पे ले रखी है। इनमें से एक पाइप को जो है मैंने वहाँ से टैप्ड वाटर से जो है कनेक्ट कर रखा है और जो दूसरा पॉइंट है उसको अपन heater core के दूसरे छोर से कनेक्ट कर देंगे। अभी मैं आपको फिर से इसके कनेक्शन बता देता हूँ। ये जो पाइप है ये अपनी टैप वाटर से आ रही है और ये जो है अपनी heater core से बाहर की तरफ निकल रही है। तो यहाँ से जो है पानी heater core के अंदर जाएगा और वहाँ से रोटेट होके वापस बाहर की तरफ निकल जाएगा। तो इसके अंदर जो भी आप टैप वाटर काम में लो वो ज़्यादा प्रेशर का ना हो। अगर ज़्यादा प्रेशर का पानी हुआ तो उससे जो कोर जो है डैमेज हो सकती है। तो इसलिए आपको कम प्रेशर का पानी लेना है और heater आपकी गाड़ी का ऑन होना चाहिए। उसके बाद आपको जो है इसमें से पानी को निकालना है। तो अभी हमने पानी चालू कर दिया, पानी जो है इसकी कोर के थ्रू सप्लाई होके और वापस से बाहर आ रहा है। तो आप यहाँ से देख सकते हो ये जो पहले का कोर के अंदर coolant वगैरह था वो है ये। ये देखिए आप इसमें से कितनी डस्ट वगैरह निकल रही है। इससे आपकी heater core की जो लाइफ है वो भी बढ़ जाती है, क्योंकि अंदर जो इसके अंदर फिन्स वगैरह लगी रहती है वो जाम नहीं होती और इसकी जो Heating कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज़ हो जाती है। ये आप देख सकते हो इसमें कितना गंदा पानी जो है कलेक्ट हो रहा है। इसको आप जब तक चलाए रखें जब तक heater core जो है अंदर से बिल्कुल क्लीन ना हो जाए। और मेरे हिसाब से जब आप रेडिएटर coolant चेंज कर रहे हो उस टाइम आपको heater core को भी साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि यही coolant जो है उस heater core के थ्रू ओके और वापस से इंजन के अंदर आता है। अगर आप उस टाइम heater core को क्लीन नहीं करते हो तो जो भी गंदगी वगैरह heater core में है वो coolant के अंदर मिल जाती है, तो इसलिए आपको उसको भी साफ़ कर लेना चाहिए। तो अभी अपन को पाँच सात मिनट हो चुके हैं अपने heater core से पानी को जो सप्लाई कर रहे हैं। और आप देख सकते हो ये जो वो पानी है जो पहले निकल रहा था heater core से, और इस तरफ जो आप देख रहे हो ये अभी निकल रहा है heater core से। ये आप देख सकते हो अब जो है ये बिल्कुल क्लीन है। और पहले वाला भी आप देख सकते हो ये जो है कितना इसके अंदर कुछ तो coolant है और कुछ इसकी डस्ट वगैरह जो है इसमें आ रखी है। तो अब जो अपनी heater core है एकदम अच्छे तरीके से क्लीन हो चुकी है। तो इन पाइप्स को अपन हटा देते हैं। अब आपको इन पाइप्स को फिर से लगा देना है। इनको देख लें पहले एकदम से साफ़ हुई हैं। आपको इनको बिल्कुल एकदम अच्छे तरीके से फिट करना है, आगे की तरफ से बिल्कुल एकदम सेट हो। इसके बाद इनके क्लम्प वगैरह वापस से लगा देना है।
तो अभी अपनों ने इसकी फिटिंग वगैरह वापस से फिर से कर दी है। अब आपको क्या करना है, गाड़ी को स्टार्ट करना है और heater को कुछ देर के लिए ऑन रखना है। उसके बाद आपको रेडिएटर के अंदर coolant को कंप्लीट कर देना है। तो जिससे क्या होगा, जो भी coolant वगैरह उस कोयल के अंदर जाएगा, heater coil के अंदर, वो उसके अंदर पूरा हो जाएगा और रेडिएटर के अंदर जितना coolant कम होगा वो इसके अंदर अपन डाल देंगे। और जो heater core के अंदर पानी बचा है वो भी अपना coolant के अंदर मिक्स हो जाएगा, तो उससे भी अपने को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप अपनी गाड़ी की heater core को क्लीन कर सकते हो और आपकी गाड़ी के अंदर जो heating coil है वो अच्छे तरीके से काम करेगी। तो ये थी हमारी वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। इसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।